क्या आप जानते हैं नवरात्र में जौ उगना देता है भविष्य के शुभ अशुभ संकेत? आइए जानते हैं कैसे करें इनकी पहचान। नवरात्र में माँ durga के नौ रूपों की विधिवत पूजा करने का विधान है। शक्ति स्वरूपा माँ भगवती की विधिवत पूजा करने के साथ कलश की स्थापना की जाती है। स्थापना के समय कलश के चारों ओर जौ बोने की परंपरा है। कई जगह इसे ज्वारे भी कहते हैं। मिट्टी के बर्तन में बोए जाने वाले इस जौ की काफ़ी अधिक महत्व है। जौ बोने की परंपरा सदियों से चली आ रही है, लेकिन क्या आप जानते हैं आखिर जौ क्यों बोए जाते हैं, इनके रंगों के हिसाब से क्या संकेत मिलते हैं? नहीं तो आइए जानते हैं। जौ को लेकर यह मान्यता है कि जौ जितने लंबे और अच्छे होते हैं, घर में उतनी ही ज़्यादा सुख समृद्धि आती है। हर साल मिट्टी के बर्तन में जौ बोया जाता है। अगर मिट्टी का बर्तन नहीं है तो स्टील के बर्तन में बोया जाता है। कहा जाता है कि सृष्टि की पहली फसल जौ ही थी, इसी कारण इसे सबसे ज़्यादा शुभ माना जाता है और देवी देवताओं की पूजा करने से वह बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। अगर नवरात्र के एक दो दिन बाद ही जौ उगने लगे या खूब हरा भरा हो तो शुभ माना जाता है। इसे सुख समृद्धि से जोड़ा जाता है। इसके साथ ही घर में हर किसी का स्वास्थ्य अच्छा रहता है। जौ का अधिक बड़ा होना भी शुभ माना गया है। जौ का अधिक बड़ा होना खुशहाली और सौभाग्य को दर्शाता है। इसे पता चलता है कि माँ आपसे बहुत ज़्यादा प्रसन्न है। अगर जौ सफ़ेद और हरे रंग के होते हैं तो ये भी शुभ संकेत है। इसका मतलब यह है कि माता रानी आपकी पूजा से प्रसन्न है और चाहती है कि आप अच्छे काम करें। पीले रंग के जौ उगते हैं तो माना जाता है कि जल्द ही घर में खुशियां दस्तक देने वाली है। अगर जौ का रंग नीचे से हरा ऊपर से पीला है, ये साल की अच्छी शुरुआत के संकेत देता है और अंत बुरा होने का संकेत देता है। जौ उगने के अशुभ संकेत। बोए हुए जौ का ठीक ढंग से पानी देने के बाद भी नहीं उगना, यह अशुभ माना गया है। काले रंग का जौ उगना भी अशुभ माना जाता है। इसका मतलब यह है कि आने वाले समय में कई परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अगर जौ सूखी और पीली रंग की है तो जीवन में कई संकट आ सकते हैं। इसीलिए संकट से निजात पाने के लिए माँ की आराधना करें। जय माता दी।